दोस्तो अगर आपके पास भी पंजम नसमन बैंक का खाता है और साथियो अगर आप भी अपनी मुआल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग दोनों को ही चालू करना चाहते हैं आपके पास ATM कार नहीं है आज की इस वीडियो में हम बताएंगे किस परकार से आप आधार और पैंक खाते के साथ रजिस्टर्ड मुआल लंबर होना अतियावसक है आपको PNB बन एप्लीकेशन को प्लेश्टोर से डाउनलोड करना है उसके बास सिंपली साम एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं साथ यहां पर एप्लीकेशन ओपन होने में यहां पर थोड़ा सा टा हैं अब यहां पर अगर पहले से लोगन करा हैं तो यहां पर आइडी डाल के अपना साइन रोिन्वान х अब आप लोग देखें लिए तो इन भी आप कर सकते हैं अगर आप लोग कर दोоки नहीं दू condens पर कर सकते hair लगicamente तो हमें क्या करना है registration with आधार तो सिंपलिश वम्हें third option को चूस करना है यसांढ़ है तो सबसे पहले आपको चार option दीखने को मिले गी। तो simply सा हमें अपना account number यहाँ पर फिलब कर देना है उसके बाद pen card number डालेंगे date of birth यहाँ पर नीचे pen card का option आता है अब यहाँ पर ध्यान देनी वाली बात है registration channel यानि की किस प्रकाश आप registration करेंगे mobile banking और internet banking तो हमें दोनों को करना है तो नीचे वाले टिक करेंगे बहीं पर दोस्तों transaction type में आपको view and transaction दोनों को ही टिक करना पड़ता है क्योंको transaction इसमें कर सकते हैं और transaction को हम देख भी सकते हैं उसके बाद हमें simple सा continue वाले option पर क्लिक करके आगे आ जाना है तो friend हमें क्या करना है अब यहाँ पर हमें OTP डालना पड़ता है next option में तो हमारे registered mobile number पर एक OTP send किया गया होगा तो simply सा हम अपना OTP फिल करके continue वाले option पर क्लिक करेंगे तो दोस्तो हम अपना OTP यहाँ पर फिलब कर लेते हैं उसके बाद finally दोस्तो हमें continue वाला option चूस करना है अब यहाँ पर हमें next option में आधार card डालें का option आ जाता है तो simply सा हम अपना आधार card number डालेंगे हमारे तीन option complete हो चुके एक दो तीन अब चौतरा रह गया है तो simply सा हमें क्या करना है इसमें आधार card को डालना है आधार यानि की verify करना है आधार card को तभी जाकर हमारा registration complete होता है तो simply हम अपना आधार number डालेंगे उसके बाद नीचे एक option मिलेगा आपको submit वाला तो simply सा हम अपना आधार number डालके submit कर देंगे term and condition को accept करके तो simply हम अपना कर देते हैं उसके बाद दोस्तो आपके जो आधार card में मौल लंबर link है उसके पर एक OTP send किया जाता है तो simply सा हम अधार OTP को यहाँ पर fill up करेंगे क्योंकि दोस्तो हमारा तभी जाकर registration होगा अगर हम OTP नहीं डालेंगे तो कैसे होगा तो simply सा में अधार OTP को fill up करके continue वाले option पर tap करके आँगे आ जाना है तो साथियो हम अपना OTP यहाँ पर डाल लेते हैं जो भी हमारे आधार में नंबर link था उस पर OTP आ चुका है तो हम अपना OTP fill करेंगे साथियो अब आपको यहाँ पर क्या करना है अपने password set करने पड़ते हैं transaction करने के लिए login होने के लिए और tip in भी set करना पड़ता है security के लिए तो simply some sign in password डालेंगे सबसे पहले option पर आपको देखनी को मिल जाता है यहाँ कि चार option पांच option complete हो चुके हैं अब यहाँ छटमा option हमारा आ गया है यहाँ पर sign in password हमें डालना है उसके बाद confirm भी उसको करना पड़ता है अब यहाँ पर second option में आपको transaction password डालना पड़ता है जो भी आप transaction करेंगे इसी password से आपके होंगे तो आप ध्यान पूर वखी इसको याद रखिएगा उसके बाद confirm करेंगे यहाँ पर हमें टीप in डालना है टीप in को confirm करना है और उसके बाद हमें अपना submit वाला option टैप कर देना है जिसके बाद next window ओपन होके आ जाएगी तो साथियो password आप strong बनाईएगा तो हम display पर आपको password सू कर देते हैं तो कुछ इस प्रकार से आप भी अपने password बना सकते हैं आप अपने हिसाब से बनाईएगा और उसको याद रखिएगा जिसके बाद आप transaction कर सकते हैं अब हमने password को यहाँ पर डाल दिया है सभी password यहाँ पर टीप in और password डल चुका है अब हम submit वाला option किलिक करेंगे तो दोस्तो हमने submit कर दिया है अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं registration successfully और हमारी user ID भी यहाँ पर सो होके आ चुकी है तो दोस्तो हमने आधर काट के थूर रेजिस्टेशन करने का complete process आपको बता दिया है अब साथ ही हम क्या करेंगे इसमें login होके आपको प्रूब के साथ ही बताएंगे sign in बाला option चूस करना है तो simply सा sign in पर किलिक करेंगे उसके बाद process to login कर लेंगे अपनी user ID डला है जो हमें registration के बाद मिल चुकी थी आप यहाँ पर दोस्तो आपको अपनी SIM को चूस करना है जो भी mobile number आपके bank में link है उसको चूस करेंगे तो हमारी SIM भी यहाँ पर आ चुकी हम tick कर देंगे उसको तो साथ ही हमारी second number बाली SIM हमारी bank में link है तो उसको चूस करेंगे उसके बाद continue बाले option पर किलिक कर देंगे किलिक करते ही दोस्तो हमारा bear application हो रहा है SMS send हो चुका है अब यहाँ पर हम थोड़ा सा wait करेंगे उसके बाद हमें OTP मिल जाएगा हमारी registered mobile number पर अब दोस्तो हम चारंकू का अपना MPN create करेंगे जिससे कि हम अपनी PNB 1 application में login होते हैं तो चारंकू का हमें अपना MPN बना लेना है उसको confirm भी कर देना है तो हमने confirm यहाँ पर कर दिया है उसके बाद हम submit बाला option चूस करेंगे तो दोस्तो हमने submit कर दिया है उसके बाद आप लोग देख सकते हैं MPN set successfully अब दोस्तो इसी MPN से हम PNB 1 application में login होंगे तो sign in बाला option चूस करना है उसके बाद आप लोग देख सकते हैं आपर आपका भी नाम इसी परकार से आ जाएगा मेरा जैसा की आ चुका है अब please enter four digit MPN अब हमें वही MPN डाला है जो भी हमने set किया था तो simply साथ हम अपना MPN यहाँ पर enter करेंगे उसके बाद आसानी से इसमें login हो जाएंगे तो दोस्तो फाइनली हम यहाँ पर अपना MPN डाल चुके हैं अब आप यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे उसके बाद फाइनली आप लोग देख सकते हैं मैंने आपको प्रूप के साथ बता दिया है किस प्रकार से आप आधार काट के थुरू ही PNB बन और Net Banking दोनों को चालूब कर सकते हैं